अगर आपको चारों और से घेरा जारा है तो दवाई भी चारों और से लगानी पड़ेगी तो दवाई क्या है और ये भी शुरुआत है सबसे पहले कानूनी MSP लागू की जाएगी और स्वामिनार्थन रिपोर्ट के मताबिक की जाएगी अगर 16 लाग करो रुपे उनका करजा माफ हो सकता है तो आपका भी करजा माफ होगा फसल भीमा योजना को री स्ट्रक्चर करना फसल भीमा योजना का काम आपकी रक्षा करने का है उद्योग पतियों की रक्षा करने का नहीं Export-Import Policy से आपकी रक्षा होगी आपकी प्राइस की रक्षा होगी आपका जो दाम है Export-Import Policy उसकी रक्षा करें इस GST को हम स्टडी करके एक टैक्स देंगे आपको और हमारी पूरी कोशिश होगी कि किसान GST में ना है